पिछले आठ सालों में जब से श्री narendra modi जी हमारे देश के प्रधानमंत्री बने हैं, हमारा नॉर्थ-ईस्ट रीजन बदल गया है। बदलाव और डेवलपमेंट एक तेज गति से आज हमारे स्टेट में और रीजन में आना शुरू हुआ है। मेघालय में भी अलग-अलग क्षेत्रों में हमने बहुत प्रोग्रेस किया है। जल जीवन मिशन में जहां एक समय पर सिर्फ चार हजार घरों में पाइप से पानी मिलता था, आज आदरणीय प्रधानमंत्री के नेतृत्व में दो लाख पचास हजार से ज्यादा घरों को दो साल के अंदर आज पीने का पानी मिला है। जहां मेघालय में सिर्फ पचास परसेंट बच्चों को इम्यूनाइजेशन या टीका लगता था और मेघालय सबसे नीचे पोजीशन में होता था, आज आदरणीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में पचास परसेंट से आज नब्बे परसेंट बच्चों को आज टीका मिलता है और आज हम देश के लास्ट में से होकर आज नंबर दो पोजीशन में हम पहुंच चुके हैं। जहां एम एमजीएनआरईजीए में हमारे स्टेट में सिर्फ पांच सौ करोड़ रुपया सैंक्शन होता था और काम होता था, आज आदरणीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में पांच सौ से आज हम लोग पंद्रह सौ करोड़ तक हम लोग पहुंच चुके हैं और इसका लाभ जो है हर गांव में लोगों को मिल रहा है। जहां हमारे यहां पे सिर्फ पांच हजार सेल्फ हेल्प ग्रुप महिलाओं के होते थे, ये आदरणीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में पांच हजार से आज पैंतालीस हजार ग्रुप सेल्फ हेल्प ग्रुप के बन चुके हैं। यहां तक कि अस्सी परसेंट हमारे जो गांव के महिलाएं हैं वो आज एक ना एक सेल्फ हेल्प ग्रुप के साथ जुड़े हैं। और ये इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि जब तक हमारी महिलाएं हमारे ओवरऑल इकोनॉमिक डेवलपमेंट में भाग नहीं लेंगे तब तक हमारा ओवरऑल डेवलपमेंट नहीं आएगा। जिस तरीके से हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने बार-बार कहा है कि हमें सबको साथ लेके चलना है, पूरे नॉर्थ-ईस्ट को साथ लेके चलना है। जब पीएम साहब ने ये सोच हमारे सामने रखी है तो ये हम लोग का भी फर्ज बनता है कि हम भी हमारे स्टेट में सभी लोगों को साथ लेके चले, किसी को हमें पीछे नहीं छोड़ना है। और ये सब जो बदलाव आया है ये एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। लेकिन जो सबसे बड़ा जो बदलाव जो मेरे मन में है और मेरे ऑब्जर्वेशन में है, वो बदलाव है लोगों की सोच में। आज चाहे हमारे नॉर्थ-ईस्ट के लोग क्यों ना हो या चाहे हमारे देश के दूसरे भाग के लोग क्यों ना हो, आज लोगों में विश्वास है। एक समय ऐसा था, लोगों को लगता था कि नॉर्थ-ईस्ट एक बहुत छोटा एरिया है, नॉर्थ-ईस्ट कभी आगे नहीं बढ़ सकता, नॉर्थ-ईस्ट के लोग हरदम पीछे ही रहेंगे। लेकिन आज हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी की वजह से लोगों में ये विश्वास है कि नॉर्थ-ईस्ट के लोग भी और नॉर्थ-ईस्ट स्टेट्स भी देश के किसी भी स्टेट के साथ कंपीट कर सकते हैं। We are second to none is the belief that has come in the people's mind today, and that is the biggest change that we have seen. And all this change has come. ये सब बदलाव जो सोच में आया है वो इसलिए आया है क्योंकि हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने हमें लीडरशिप दिया है। उनके डिटर्मिनेशन की वजह से, उनके हार्ड वर्क की वजह से, उनके कमिटमेंट की वजह से, और सबसे ज्यादा जरूरी नॉर्थ-ईस्ट के लोगों के लिए उनका जो प्यार है उसकी वजह से आज ये सब बदलाव आज आए हैं। मुझे याद है सितंबर के 16 तारीख को 2011 मैं गुजरात गया था और उस दिन जब आदरणीय प्रधानमंत्री जी गुजरात के मुख्यमंत्री थे, मैं उनसे 30 मिनट मुझे बैठकर बात करने की मुझे एक चांस मिला और मुझे आज भी हर मिनट याद है। उन्होंने मुझसे कहा उस समय और मेरा नाम पुकार के कहा, कहा कॉनराड, आपको सोशल सेक्टर में ध्यान देना है, बाकी सारे सेक्टर्स को डेवलप करो लेकिन सोशल सेक्टर में आपको पीछे नहीं रहना। एजुकेशन में आप ध्यान दो, बच्चों के हेल्थ के लिए आप ध्यान दो, महिलाओं के हेल्थ के लिए ध्यान दो। सर, मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपके मार्गदर्शन में आज एजुकेशन में हमारी सरकार ने मैक्सिमम बजट एलोकेशन किया है और सबसे ज्यादा जो इन्वेस्टमेंट हम लोग करते हैं वो एजुकेशन में करते हैं। सर, हेल्थ के मामले में मेघालय स्टेट पूरे देश में परसेंटेज ऑफ बजट के हिसाब से नंबर चार पोजीशन में है सर। आज हमारे यहां पे जो बच्चे मैल न्यूट्रिशन होते थे, जिनका सही तरीके से खाना नहीं मिलता था सर, आज ये मैल न्यूट्रिशन चिल्ड्रन, सैम और मैम चिल्ड्रन को हमने 90 परसेंट तक हमने घटाया है और उसे कम किया है। और आज हमारे बच्चे जो हैं पहले से ज्यादा वो आज हेल्दी है। और यही सर एक सोशल सेक्टर का जो फोकस है। मुझे यह भी याद है कि उस दिन आपने जब मुझे मुझसे बात की, आपने ये भी कहा कि जब आप उस समय जो प्रधानमंत्री थे, जब आप मिलने जाते हैं तो आप उनसे पैसा नहीं मांगते। आपने कभी स्कीम नहीं मांगा पीएम साहब से, आपने सैटेलाइट मांगा। मुझे याद है सर, आपने ये मुझे बताया था। आपने कहा था संगमा मैंने पीएम से सैटेलाइट मांगा है क्योंकि मैं गुजरात में हर कोने में मैं नेटवर्क पहुंचाना चाहता हूं। सर यही आइडियाज जो हैं, ये जो आपकी सोच है, इसकी वजह से गुजरात बदल गया और आज देश बदल रहा है। और मुझे पूरा विश्वास है कि नॉर्थ-ईस्ट भी बदलेगा सर। आज नॉर्थ-ईस्ट काउंसिल के इस गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन में सर, मैं आपको और हमारे आदरणीय गृह मंत्री जी को मैं बहुत बहुत शुभकामनाएं देना चाहता हूं। नॉर्थ-ईस्ट काउंसिल ने हमारे रीजन के लिए बहुत काम किया है, लेकिन सर अब समय आ गया है कि हम नॉर्थ-ईस्ट काउंसिल को और आगे बढ़ाएं सर। एक फंडिंग एजेंसी ही नहीं, लेकिन एक पॉलिसी और एक कोऑर्डिनेटिंग बॉडी अगर नॉर्थ-ईस्ट काउंसिल बन सके तो इसका फायदा होगा सर। अगले 25 साल में, 50 साल में, जैसे आपने कहा कि हमारा क्या लक्ष्य होना चाहिए, उस लक्ष्य को सोचकर आज हमें पॉलिसी बनाने की जरूरत है सर। इसमें मैं खाली दो चीजें कहना चाहूंगा कि अगर हम नॉर्थ-ईस्ट काउंसिल के थ्रू एक एग्जीक्यूटिव कमेटी बनाकर मुख्यमंत्री को रोटेशन बेसिस पर हम लोग चेयरमैन के पोस्ट को दे एग्जीक्यूटिव कमेटी में, और चार पांच सेक्टर जैसे tourism, Act East policy, international trade, flood और ये अलग अलग ऐसे सेक्टर्स में हम फोकस करें, और रीजन वाइज जैसे बांग्लादेश के साथ हमारा एक्ट ईस्ट पॉलिसी क्या होना चाहिए, म्यांमार के साथ हमारा एक्ट ईस्ट पॉलिसी क्या होना चाहिए, जैसे बांग्लादेश के साथ assam meghalaya, मिजोरम और त्रिपुरा का ज्यादा रोल है, तो क्यों ना हम चार स्टेट एक साथ मिलकर एनईसी के अम्ब्रेला के अंदर हम लोग पॉलिसी बनाएं। सर मेरा मानना है कि अगर इस सोच से हम लोग आगे बढ़ेंगे तो जो आपका एक सपना है कि हमारा नॉर्थ-ईस्ट डेवलप हो और नॉर्थ-ईस्ट हमारे बाकी देशों के भागों से ज्यादा डेवलप हो और कंट्रीब्यूशन दे, मुझे विश्वास है कि सर वो सपना आपका पूरा होगा। सर अंत में मैं एक बार फिर आपको मैं धन्यवाद कहना चाहता हूं कि आपने समय लिया, आप आज इस मीटिंग में आए और ये दूसरी बार है कि आपने एनईसी का जो काउंसिल मीटिंग में आप लोग आपने लीड किया और आपने चेयर किया सर। इसके लिए एक बार फिर मैं आपको धन्यवाद कहना चाहता हूं और मैं विश्वास दिलाना चाहता हूं सर कि जो सपना आपका है कि हमारा जो नॉर्थ-ईस्ट दूसरे स्टेट्सों की तरह आगे बढ़े, मैं आप लोग को, मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं कि सर हम आपके साथ हैं और हम आपके साथ काम करेंगे सर। और जो जिस तरीके से आगे हमारे नॉर्थ-ईस्ट को ले जाना है, जो सपना आपका है सर हमारे लिए, मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं कि सारे नॉर्थ-ईस्ट के लीडर ही नहीं, लेकिन नॉर्थ-ईस्ट का हर एक आदमी, नॉर्थ-ईस्ट का हर एक नौजवान, नॉर्थ-ईस्ट के हर महिलाएं आपके इस सपने से जुड़ेंगे और आपका ये सपना हम लोग हरदम, अ, बिल्कुल हम लोग इसको पूरा करके रहेंगे, ये विश्वास मैं आपको दिलाना चाहता हूं।
VK News, राष्ट्र के नाम।